नमस्कार, स्वागत है आपका news world india पर। मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। पहली खबर, एक तरफ जहां देश भर में सुहागिन महिलाएं करवा चौथ का व्रत बड़ी हर्षोल्लास और धूमधाम से मनाया, तो वहीं बिजनौर जिला कारागार भी करवा चौथ की धूमधाम रही। जेल में बंद तेईस महिला बंदियों ने करवा चौथ का व्रत रखकर अपने पति संग व्रत को तुड़वाकर पति के लिए लंबी उम्र की मनोकामना पूरी की। और इतना ही नहीं, कुछ मुस्लिम महिला बंदियों ने भी करवा चौथ का व्रत रख करके सांप्रदायिक सौहार्द की मिसाल पेश की।
करवा चौथ के अवसर पर जिला कारागार बिजनौर में तेईस महिलाओं ने अपना व्रत रखा, जिनमें से नौ महिलाओं के पति इसी कारागार में उनके साथ निरुद्ध हैं। हमने उस अवसर पर इन जिन महिलाओं के पति यहीं पर निरुद्ध हैं उनकी मुलाकात करा करके पूरे विधि विधान के साथ उनकी पूजा संपन्न कराई है। साथ में बाकी की जो महिलाएं हैं जिनके पति यहाँ नहीं हैं उनकी भी इसी में हमने सुविधा उपलब्ध पूरी कराई है। जेल प्रशासन ने सारी इनको जितनी भी इनकी सुविधाएं थी करवा चौथ के अवसर पर वो सब उनको उपलब्ध कराया गया है और सारी व्रत रखी हुई महिलाओं के लिए जेल प्रशासन द्वारा पूड़ी हलवा का भी आयोजन किया गया था।
सुना है मुस्लिम महिलाओं ने भी एकता की मिसाल पेश की है जेल में।
जी, इन तेईस महिलाओं में दो मुस्लिम महिलाएं हैं जिन्होंने करवा चौथ का व्रत रखकर पूरे विधि विधान के साथ वो भी पूजा संपन्न करी है।
अगली खबर पीलीभीत से है, जहां कुछ माह पहले हुए आतिशबाज के घर विस्फोट के बाद पुलिस प्रशासन और जिला प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है। इसी को लेकर के बीती रात शहर के बीच बाजार में एक मोबाइल की दुकान में बड़ी मात्रा में आतिशबाजी पुलिस ने पकड़ी है, जिसके बाद पुलिस ने सारी आतिशबाजी जब्त कर आरोपी मोबाइल दुकानदार पर विधिक कार्रवाई करने शुरू कर दी है।
ये मोहल्ला गफ्फार खां में फलमंडी है। फलमंडी में अमित राठौर
अमित राठौर।
उसके यहाँ सूचना मिली थी कि अवैध रूप से आतिशबाजी इकट्ठी की जा रही है। उसी सूचना पर उसके यहाँ तलाशी दी गई तो काफ़ी मात्रा में अवैध उसके यहाँ से आतिशबाजी बरामद हुई है और उसके संबंध में जांच की जा रही है। जांच करके विधिक कार्रवाई।
खबर शाहजहांपुर से है, जहां पहाड़ों से लेकर के मैदानी क्षेत्रों में हुई भारी बारिश के कारण पश्चिमी और यूपी और उत्तराखंड के बांधों बैराजों से अतिरिक्त पानी की लगातार निकासी हो रही है। इस वजह से रामगंगा का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। बांधों से पानी छोड़े जाने से खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। रामगंगा और बहुगुल नदी के बाढ़ से तबाही मचाना शुरू कर दी है। दोनों नदियों से शाहजहांपुर जनपद के जलालाबाद, कलान और मिर्जापुर क्षेत्र के दर्जनों गांव पानी में डूबे हुए हैं। दो दर्जन सड़कें जलमग्न हो गई हैं। वहीं दूसरी तरफ जलालाबाद शमशाबाद मार्ग पर गंगा में आई बाढ़ का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, तो वहीं गंगा के खादर में बसे कई गांव बाढ़ के पानी में चौतरफा घिरे हुए हैं।
खबर श्रावस्ती से है, जहां पंद्रह और सोलह अक्टूबर को पीईटी परीक्षा आयोजित की जाएगी। आपको बता दें कि जिले में छह केंद्र बनाए गए हैं। इसके साथ ही हिल लगभग चौदह हजार परीक्षार्थी पीईटी परीक्षा देंगे। पीईटी परीक्षा को सकुशल संपन्न कराने में प्रशासन जुटा हुआ है। परीक्षा चार पालियों में होगी। प्रत्येक पाली में तीन हजार दो सौ चौसठ परीक्षार्थी शामिल किए जाएंगे। श्रावस्ती के लालपुर महरी में नशे में धुत एक भाई ने दूसरे भाई को मौत के घाट उतार दिया। सूचना के बाद भिनगा कोतवाली पुलिस मौके पर पहुंची। एस पी अरविंद कुमार मौर्य ने घटनास्थल का मुआयना किया। मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। फिलहाल आरोपी फरार चल रहा है, जिसकी पुलिस तलाश कर रही है।
एक एक बाजी हुए पार साल मारिन न मेटे, तब मारे डारत रहे, तब गेरन गांव में से बलाए लाए रहे सबका, तब बचाए नहीं न।
अच्छा। अच्छा।
तो कहे काल फिर वहां जंगल लंग मारत रहे, मारते यहाँ से ले जाए बाहर से लावत रहे जंगल से नहीं।
हम्म। अच्छा।
इसके बाद में लाए हैं अगर मार कियर तो कहे घर में लटाए दी नहीं, तब कहे मिहारू चिल्लात रहे कि ना मारो मरी गवा।
हम्म। हम्म।
खबर यूपी के पीलीभीत से है, जहां न्यूरिया थाना क्षेत्र के गांव भीतर गांव के रहने वाले रियायुद्दीन ने थाने पर तहरीर देकर के आरोप लगाया है कि कस्बे से ही एक मौलाना ने चंदे के नाम पर उससे अवैध उगाही करनी चाहिए, जो जिसके बाद उसने मना कर दिया तो उसे गांव में बवाई विचारधारा का कहा गया है और गांव के ही लगभग दो सौ लोगों ने पीड़ित के घर पर हमला कर दिया, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया है और घर में तोड़फोड़ भी की गई है, जिसमें पीड़ित को गंभीर चोटें आई हैं। फिलहाल पुलिस ने विभिन्न धाराओं में मौलाना समेत पांच नामजद सात अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और जांच में जुटी हुई है। वहीं घायल का मेडिकल भी कराया जा रहा है।
कुछ मौलाना जो है चंदे को लेके मुझ पर दबाव बना रहे थे। आज दो तीन सौ आदमी लेके मेरे ऊपर हमला कर दिया, मेरे घर में घुस गए और उसमें कमालुद्दीन और उसका भाई मौलाना रईसुद्दीन, ये इनके लड़के मियाँ खां में विशालुद्दीन के लड़के, इन्होंने हमला करा, सर पे हमला धारदार हथियार से कर दिया, घर में आग लगा दी मेरे।
राजू और रियासुद्दीन के द्वारा एलिगेशन लगाया गया है, मोहल्ले के ही रहने वाले कुछ लोग इनके घर में घुस के तोड़फोड़ किए हैं और जान से मारने की नीयत से इन पे हमला किए हैं। जो मदरसे को लेके किसी चंदा इकट्ठे करने को लेके इशू हुआ था आपस में, और इसी बीच को ये लोग इकट्ठे होके घर में घुस के इनके ऊपर हमला किए हैं। इस क्रम में तुरंत तत्काल एफ I R Neuriya थाने में दर्ज की गई है और इसमें ऑलरेडी एक व्यक्ति अरेस्ट भी हो गया है। सब लोग इस संबंधित लोग अरेस्ट होंगे और इनके खिलाफ कठोर दंडात्मक कार्रवाई की जाए।
अगली खबर शाहजहांपुर से है, जहां चलती कार आग का गोला बन गई, जिससे कार में भीषण आग लग गई। देखते ही देखते कार जलकर के राख हो गई। कार सवार पुलिसकर्मी ने भागकर अपनी जान बचाई। सूचना पर पहुंची दमकल की गाड़ी ने बमुश्किल से आग पर काबू पाया। रोड पर जलती हुई कार का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर viral हो रहा है। बदायूं की तहसील दातागंज क्षेत्र में रामगंगा का जलस्तर दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, जिससे दर्जनों गांव के किसानों की फसलें पानी में समा गई हैं। दातागंज एक पहाड़ में रामगंगा में दूसरी बार आई बाढ़ से क्षेत्र के तीन पुल डूब गए हैं, जबकि अप्रोच मार्ग पर पानी भरने से नगरिया खनू से रामगंगा के पार जाने वाला रास्ता भी बिल्कुल ही बंद हो गया है। पहली बार आई बाढ़ से जो थोड़ी बहुत फसल बची थी वो पूरी तरह से अब डूब गई है। पिछले चौबीस घंटे से रामगंगा के जलस्तर में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। खबर इटावा से है, जहां गुजरात के पूर्व सी एम शंकर सिंह बाघेला इटावा पहुंचे, जहां उन्होंने मुलायम सिंह यादव को श्रद्धांजलि दी। साथ ही शंकर सिंह बघेला ने कहा कि धरतीपुत्र मुलायम सिंह यादव का उनका बहुत पुराना रिश्ता था। साथ ही उन्होंने कहा कि जब वो बीमार थे मिलने की कोशिश की, लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई। ईश्वर उन्हें मोक्ष प्रदान करें। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव मुलायम के रास्ते पर चलें और समाजवाद को आगे लेकर के जाएं। खबर इटावा से है, जहां मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के नेता सीताराम येचुरी इटावा पहुंचे, जहां उन्होंने मुलायम सिंह को याद करते हुए कहा कि ऐसे समय में जब देश में बड़ी चुनौतियां हैं, देश की जनता को नेताजी की जरूरत है, ऐसे समय में नेताजी का जाना बहुत ही दुखद है। साथ ही उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव और उनके परिवार पर जिम्मेदारी आ गई है। अखिलेश अकेले नहीं हैं, देश की जनता और हम सब उनके साथ हैं। जालौन के उरई जिला न्यायालय में गरौठा झांसी के पूर्व सपा विधायक दीप नारायण सिंह यादव और हिस्ट्री शीटर लेखराज पेशी पर पहुंचे। जे सी एम कोर्ट में दोनों आरोपियों की पेशी हुई। सुरक्षा को देखते हुए जिला न्यायालय में भारी पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। आपको बता दें कि पूर्व विधायक दीप नारायण यादव और हिस्ट्री सीटर लेखराज का झांसी कोर्ट से उरई जिला न्यायालय में मुकदमा ट्रांसफर किया गया है।
अगली खबर हरदोई से है, जहां एक स्कूल के बस के बस चालक की बड़ी लापरवाही सामने आई है। बच्चों से भरी बस लेकर के नशे में होने के बावजूद बस चालक तेजी से बस चलाते हुए जा रहा था, लेकिन ट्रैफिक इंस्पेक्टर की सूझबूझ से एक बड़ा हादसा होते होते बच गया, जिसके बाद जहां लोगों ने राहत की सांस ली, वहीं दूसरे बस के चालक के माध्यम से बच्चों को उनके घरों तक पहुंचाया गया। सी ओ सिटी ने बताया कि इस पूरे मामले में स्कूल प्रबंधन को जवाब देने के लिए बुलाया गया है और नोटिस लापरवाही पर दी जाएगी। संबंधित मामले में कार्रवाई भी की जा रही है।
ये सेंट जेम्स स्कूल के बच्चों को लेकर के बस आ रही थी और वो बेतहाशा तरीके से गाड़ी चला रहा था, जिसको देख करके ट्रैफिक इंस्पेक्टर द्वारा गाड़ी को रोका गया और देखने से ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो नशे का सेवन किए हुए हैं। ड्राइवर को मुक्त करके उसकी डॉक्टरी परीक्षण के लिए भेजा गया। दूसरे।
खबर बांदा से है, जहां शासन के निर्देशों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। जहां तेज रफ्तार ट्रकों से बड़े बड़े हादसे होते हैं, वहीं वाहनों को ओवरलोड कर धड़ल्ले से चलाया जा रहा है। परिवहन और खनिज विभाग कम नींद में मस्त है। अगली खबर हरिद्वार से है, जहां मिड डे मील योजना के तहत लाल ढांग के ग्राम टाटवाला में स्थित प्राइमरी स्कूल के प्रधानाध्यापक घनश्याम सिंह को लापरवाही बरतते जाने पर दोषी पाए जाते हुए जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिव प्रसाद सेमवाल ने निलंबित कर दिया। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक शिव प्रसाद सोमवाल ने जानकारी देते हुए बताया है कि महानिदेशक देहरादून के आदेश के बाद मिड डे मील योजना के तहत प्राइमरी स्कूलों में ब्लॉक स्तर पर टीमें बना करके निरीक्षण किया जा रहा था, जिसके तहत इकतीस स्कूलों में निरीक्षण किया गया, जिसमें से तीन स्कूल बंद भी पाए गए हैं। उन्हीं में से टाटवाला लालढांग प्राइमरी स्कूल में निरीक्षण के दौरान मिड डे मील के संचालक में खामियां पाई गई, जिसको लेकर के निरीक्षण करने पहुंची टीम द्वारा प्राइमरी स्कूल के प्रधानाध्यापक घनश्याम सिंह से जवाब तलब किया गया। सवालों का स्पष्ट जवाब न मिल पाने पर टीम ने उन पर यह बड़ी कार्रवाई की है।
खबर उत्तरकाशी से है, जहां जिलाधिकारी अभिषेक रुहेला ने ग्याड़वा गांव पहुंच करके मांडवा की फसल पर किए जा रहे क्रॉप कटिंग प्रयोग का स्थलीय निरीक्षण कर जायजा लिया। जिलाधिकारी ने स्वयं भी परंपरागत फसल मंडवा की क्रॉप कटिंग की। इस दौरान काश्तकार कमलेश भट्ट के खेत में वर्ग मीटर के हिस्से में चार किलो छह सौ ग्राम मंडवा और कलम देई के खेत में हिस्से में सात किलो तीन सौ ग्राम मंडवा की उपज प्राप्त की। जिलाधिकारी ने कहा है कि आज दोनों किसानों के खेत में निर्धारित वर्ग मीटर में क्रॉप कटिंग की गई है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए news world india.